धंबपत स्रीद में जब आपको बारबार मन और माइंड और चेतना के बारे में बताया जाएगा तो मन का मतलब यहाँ दिमाग से या मस्तिक से या ब्रेन से नहीं है मन और माइंड एक चीज़ है मन को इंगलिस में माइंड कहते हैं और दिमाग, ब्रेन और जो मस्तिक है वो बलुकल अलग चीज़ है दिमाग, मस्तिक और ब्रेन यह हमारे खोपड़ी के अंदर, इसकल के अंदर हड़ियों के बीच में होता है जो सारे सिस्टम को प्रोसेस करता है जितना भी हम पूरे दिन में लेते हैं, सीखते हैं या जो हमें करना होता है और mind वो चीज है जो उसको चलाता है यानि mind brain को चलाता है, मस्तिस को चलाता है, दिमाग को चलाता है मन जो चलाता है, ये भगवान बुद्ध ने धाई जार साल पहले खोजा था और यही सबसे बड़ी दुनिया की खोज थी, जब उन्होंने ये कहा कि सारे सरीर को चलाने वाला जो software है, उसका नाम mind है और वो software ही पूरे सरीर को चलाता है इसमें जो brain है, जो मस्तिस्क है, उसको processor बोलते है आज की भासा में अगर computer की भासा में बोलेंगे और computer का जो software है, यानि वो mind है इसी तरह उन्होंने इसपष्ट बताया आज की भासा में कि human का जो software है, वो mind है और जो human का hardware है, वो उसका पुरा शरीर है मगर यहां जो हिंदी में और जो लोगों में कहावतें आती रहती है कि आपका दिल नहीं कर रहा, या दिल में आपके दर्द हो गया या दिल आपका बड़ा नहीं है, या दिल आपका धक धक कर रहा है या ये बात दिल में आ गई, या मेरा दिल इसको कर रहा है या अब तो मेरा दिल उस पर आ गया, या दिल ऐसा कहता है या दिल मानता नहीं ये दिल से, यानि हिर्दे से हार्ट से संब्दित जितनी भी बातें बोली जाती है दरसल ये बातें मन से संब्दित हैं कि मन में ये बात आ गई मन नहीं मानना, मन ऐसा करेगा मगर इसको हिर्दे में इसलिए बोलते हैं कि जब भी हम कोई काम करते हैं या कोई बात होती है तो हमारा जब मन उसको प्रोसेस करता है और कमांड करता है मस्तिस को कि आप इसको करें तो उस काम करने में हमें ज़्यादा एनरजी की या कम एनरजी की जोथ पड़ती है उसके हिसाब से हमारा जो हार्ट है वो blood के circulation को ज्यादा pump करेगा या कम करेगा और उसका heart rate बढ़ जाएगा तो ऐसा लगता है कि बात मन में आई और दिल हिलने लगा बात मन में आई अगर बात मन में नहीं आएगी तो दिल पे कोई फरक नहीं पड़ेगा मगर अगर मन में आती है बात अगर मन में आती है तो दिल पे फरक पड़ेगा इसलिए मन का दूसरा नाम दिल या हिर्दे भी रखा गया जिस पर बहुत सारी कवितार कहानिया बनी है यहां जो पाली में जो चेतना यानि और जो मन पड़ाय जाएगा उसका मतलब है human software जो हमारे पूरे शरीर को चलाता है या जो जीवों के जितने भी जीव हैं उनको चलाता है उनका software धन्यवाद